भले ही आपका काम एक जल्लाद का हो, आप फिर भी उसे करूना के साथ कर सकते हैं। उसने गुस्से से चिडिया को बस इस तरह देखा, चिडिया में आग लग गई और वो जल कर राख हो गई। एक कसाई मुझे क्या सिखा सकता है? मैं एक ब्राम्मन हूँ। मैं एक क्रिमिनल लॉयर हूँ, मेरे काम की प्रकृती मुझे दूसरों के खिलाफ खड़े होने के लिए मजबूर करती है। फिर मैं अपने आस-पास हर किसी से प्यार कैसे कर सकता हूँ। मैं आपको बताता हूँ, एक रिशी थे, जो भारत में बहुत प्रसिद्ध हैं, कौशेक नाम के प्राचीन रिशी। जब कौशेक प्रसिद्ध नहीं हुए थे, एक युवा सन्यासी, उन्होंने नदी में डुपकी लगाई। और एक पेड के नीचे सुभा की साधना के लिए, चहरा थोड़ा सा उपर क्योर उठा कर बैठ गए। एक चिडिया पेड पर बैठी थी, वो अपनी यी चीज़ें करती है, तो ये उसकी गलती नहीं है, गुरुत्वा कर्शन होता है। और वो आकर सीधे उनके चहरे पर गिरी, उपर के ओर उठा चहरा, ये पेड के नीचे बैठने का जोकिम भरा तरीका है। तो वो बहुत गुस्सा हो गए, अभी अभी उन्होंने नदी में डुपकी लगाई, और वो ध्यान करने की कोशिश कर रहे हैं, और इस चिडिया ने उनके चहरे पर गंदगी गिरा दी। उन्होंने गुस्से में चिडिया को बस इस तर है देखा, चिडिया में आग लग गई, और वो जल कर राख हो गई, तो उन्हें बहुत अच्छा लगा, ठीक है, ये बढ़िया है, ये काम कर रहा है, फिर उन्होंने अपनी साधना और बाकी चीज़ें पूरी की, और दिन क भोजन के लिए, क्योंकि आध्यात्मिक मार्क पर चलने वाले लोग अपनी जीविका नहीं कमाते, वो भिक्षा मांग कर खाना खाते हैं, तो वो गए, तो वो शहर गए, एक घर के सामने खड़े हुए और बोले, भिक्षा आम देही, इसका मतलब है, मैं भिक्षा लेने आ आम तोर पर परंपरा में, अगर कोई व्यक्ति जो आध्यात्मिक मार्क पर है, आकर भोजन मांगता है, तो चाहे आपके बच्चों ने नखायाओ, सबसे पहले आप उसे भोजन दे, क्योंकि उसका अपना कुछ नहीं है, उसके पास कुछ नहीं है, और वो एक उच्छ खो भिक्षाम देही, क्योंकि आद सुबही चड़िया को, उसने उनके अध्यात्मिक प्रक्रिया को ठोड़ी हवा देदी है, वो बोली, कृपया रुखिए मैं आ रही हूँ, उन्होंने आवाज और उंची कर दी, भिक्षाम देही, वो चिलाए, वो बोली, कृपया कुछ मिन मैं आ रही हूँ, मगर वो चिलाते रहे, फिर वो महिला आई, और वो चिलाए, तुमारी हिम्मत कैसे होई, मुझे इस तरह इंतजार करवाने की, मैं एक सन्यासी हूँ, तुम मुझसे इस तरह इंतजार कैसे करवा सकती हो, और वो उसको घूरने लगे, वो बोली, मुझे थोटी चेडिया नहीं हूँ, तो तब वो, क्योंकि वो घटना आत सुभाई हुई थी, ये अभी अगबारों में नहीं चपा है, और उन दिनों कोई ट्वीट भी नहीं कर सकता था, चेडियों के अलावा, और वो चेडिया मर चुकी है, तो वो बोले, तुम कैसे जानती हो, वो बोली, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे घूरिये मत, मैं अपने पती को भोजन करा रही थी, जो देख नहीं सकते, मैं उन्हें खाना खिला रही थी, इसलिए मैंने आपको रुखने को कहा, आपको किस चीज की जल्दी है, मैंने कहा कि मैं आ रही हूं, वो बोले, लेकिन आपको कैसे पता चला, वो बोली, उससे फर्क नहीं पड़ता, इस तरह के रवये के साथ, जैसे आप अभी हैं, आप ये सब नहीं जान सकते, फिर वो गिड़गिडाने लगे, कृपया मुझे अपना शिष्य बना लीजे, मैं आपसे सीखना चाहता हूं, वो बोली, मैं ग्रहनी हूँ, मैं शिष्य नहीं लेती, आप चाहें तो मेरे गुरू के पास जा सकते, मैं आपको उनका पता दे दूँगी, तो उन्होंने पता दे दिया, उन्हें बताया कि कहा जाना है, फिर वो उनके निर्देशों के अनुसार गए पता उन्हें बाजार में ले गया और बाजार के बहुत अंदर तक, और फिर कसाई की गली में ले गया, वो एक ब्राह्मन है, कसाई की गली में देखा जाना भी एक अपराद है, उन्होंने चारों और देखा, मास लटके हुए थे, उन्होंने सोचा, शायद कोई गलती है, मगर पता सही था उन्होंने पूछा लोगोंने इस दिशा में इशारा किया और वो चले गए फिर उन्होंने पूछताच की लोगोंने कहा अच्छ है ये आदमी वहाँ है और उसके उपर हर जग़ा खून के छीटे थे और वो मास काट रहा था उन्होंने सोचा, जरूर कोई गलती हुई होगी, ये नहीं हो सकता चाहिए सज भी हो, मैं कसाई से नहीं सीख सकता एक कसाई मुझे क्या से खा सकता है, मैं एक ब्राह्मन हूँ वो मुड़ने ही वाले थे, कि कसाई ने उन्हें नाम से बुलाया और कहा आईए, मैं जानता हूँ कि उसने आपको भीजा है अब वो, वो जाकर वहाँ खड़े हो गए ये सारा खून और मास, उनसे सहन नहीं हो रहा था मगर वो बस हैरान होकर वहाँ खड़े रहे जब वो वहाँ गए, वो महिला चिडिया के बारे में जानती थी वो यहाँ आए, इस आदमी को पहले से पता है कि उस महिला ने उन्हें भेजा है वो इंतजार करने लगे कसाई ने का, थोड़ा रुकिए, मैं बस ये काम पूरा कर लूँ, फिर मैं आकर आपसे मिलूँगा वो बस वहाँ खड़े रहे फिर उन्हों ने अपना काम पूरा किया, सब्बंद किया, और फिर चलने लगे वो उससे तीन फीट की दूरी बना कर चलने लगे क्योंकि एक कसाई के बगल में चलना असल मैं उन्होंने उसे मास काटते देखा था फिर कसाई ने उनसे बात की, वो बोला आओ, मैं आपको अपने घर ले चलता हूँ, हम वहाँ बात करेंगे वो उसके साथ चले गए उसने उन्हें बैठाया और अंदर गया सनान किया, कपड़े बदले और आकर कहा मुझे थोड़ा समय दो मेरे माता-पिता बीमार है, मुझे उनकी सेवा करनी है मुझे पहले उनका ध्यान रखना होगा तो वो अंदर गया और अपने बुज़र्ग माता-पिता की देख भाल की और फिर वापस आकर बैठ गया फिर उन्होंने पूछा मैं जानना चाहता हूँ कि आप जो जानते हैं उसे कैसे जाना जाता है सुभा, वो महिला चिडिया के बारे में जानती थी मेरे आने से पहले ही आप मेरे बारे में जानते हैं ये कैसे हुआ, मैं ये जानना चाहता हूँ वो बोले बस किसी चीज का ध्यान पूरी भागिदारी के साथ रखना सीखो कोई चीज, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या है वो अपने अंधे पती की देखबाल करती है मैं अपने बुज़ूर्ग माबाप की देखबाल करता हूं और जब मैं इन पशूँ को काटता हूं तो मैं उनका कश्ट कम से कम करते हुए उन्हें काटता हूं मैंने कसाई बनना चुना क्योंकि अगर कोई और कसाई बनता तो वो पशूँ को कश्ट देख सकता था मैं का साई बना क्योंकि मुझे लगा कि मैं वो सबसे बहतर कर सकता हूँ अगर मैं इसे किसी और पर छोड़ देता तो वो उसे जैसे तैसे करते तो बहुत अलग नहीं है क्रिमिनल लॉयर इसे करुणा के साथ कीजिए, परिशानी क्या है? आप वकील का काम कर सकते हैं, आप कोई दूसरा काम कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता तमाम चीजें जो दुनिया में करने की जरूरत है, आपको उसे करना है मगर मूल रूप से, अगर आप देखते हैं कि मैं सिर्फ जीवन हूँ जीवन बाकी हर चीज के साथ स्पंदित होगा, प्यार कोई नीती नहीं है, ये एक अनुभव है आप उसे एक नीती बनाने की कोशिश कर रहे हैं, नीती के तौर पर ये काफी मूर्खता पून नीती है, सच में अगर आप चारों और देखते हैं, और हर चीज के साथ एक महसूस करते हैं, तो ये बहुत अच्छा एहसास है आपका खुद को कहना, मैं तुम हूँ, तुम मैं हो, तुम मैं हो, मैं तुम हूँ ये हेगदम अलग बक्वास की तरफ ले जाता है किसी को पसंद मत कीजे, किसी को ना पसंद मत कीजे, बस उनके साथ रहिए जैसे आप पेडों और बादलों और पहाडों और बाकी हर चीज के साथ हो सकते हैं मान लीजे, आप कहते हैं कि मैं अपने बच्छों से प्यार करता हूँ आप क्या करते हैं? आप वो करते हैं जिसकी जरूरत है हाँ या ना? क्या प्यार यही नहीं है? आप वो करते हैं जिसकी जरूरत है आप पक्षपाती नहीं होते तो पूर्वा ग्रह इसलिए होता है क्योंकि आप किसी न किसी चीज के साथ पहचान जोड़ते हैं जब मैं पूर्वग रह कहता हूँ, तो आपको समझना चाहिए, जैसे ही मन किसी चीज के साथ पहचान जोड़ता है, आपके मन में एक तरह का पूर्वग रह होता है, अगर आप कहते हैं मैं एक पुरुष हूँ, आपके अंदर एक बहुत पुरुष जैसा पूर्वग रह है जो आपको पता नहीं होगा दूसरे सोचते हैं कि आप कुछ और है उनके पास इसके लिए बुरे नाम है जैसे ही आप कहते हैं मैं एक भारती हूँ आपके अंदर भारती है जैसा पूरवग रह होता है चाहे आप कोई भी पहचान बनाए आपका मन बस उसी के आसपास काम करता है और ऐसा लगने लगता है कि ये सही है वो खास चीज जिससे भी आपकी पहचान है बाकी सब अलग लगता है तो मूल रूप से आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब है किसी नई चीज के साथ पहचान न जोड़ना यहाँ जीना सीखना पहचान के किसी भी अहसास के बिना बस जीवन के रूप में यहाँ जीना सीखना क्योंकि आप वास्ताव में वही हैं है ना तो अभी आप कोट में हैं यह आपके कारे की प्रकृती नहीं है यह आपकी पहचान है जो आपको स्पंदित नहीं होने देती अभी आप भले ही किसी को मौत की सजा दिलाने के लिए काम कर रहे हो ठीक है, भले आप मौत की सजा के लिए काम कर रहे हो आप उस काम को अच्छी तरह कर सकते हैं उस व्यक्ति के खिलाफ हुए बिना तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके कारे की प्रकृति क्या है चाहे आपका कारे जलाद का हो आप उसे भी करूना के साथ कर सकते हैं लोगों ने ऐसे भयंकर काम भी करूना से किये हैं है ना?